Hello guys, myself Mithilesh Kumar, founder of Education Ji online education portal. आप सभी लोग बहुत ज़्यादा बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं कि JEE main 2022 का पेपर कब होगा, एप्लीकेशन फॉर्म कब रिलीज होगा, और ये बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी बनाए रखा है। हाँ, और ये तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये हो रहा है कि Number of attempts कितने होंगे। देखो, अभी लगभग ऑफिशियली चीज़ें अनाउंस नहीं हुई है, लेकिन सूत्रों के मुताबिक अगर देखा जाए तो चांसेस आ चुके हैं कि कब क्या हो सकता है। हम लोग आपको ये भी इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे प्रिपरेशन करना है आपको JEE main का, कि आपका स्कोर अच्छा हो सके। हाँ, हम अगर बात कर ले सबसे पहले कि जो एक्सपेक्टेड Number of attempts है वो अब दो हो जाएगा। हाँ, दो है, पूरा चांसेस कि दो हो जाएगा। पहला रीजन ये भी है कि बहुत लेट अब हो चुका है, 22 से अब यह देखा जा रहा है कि सभी चीज़ों को समय से कराने की कोशिश किया जा रहा है। तो अगर चार अटेम्प्ट होंगे तो बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगा, ये पुराने वाला ही बात हो जाएगा जो 2021 में हुआ है वैसा। हाँ, इसीलिए अब ज़्यादा चांसेज है कि दो ही अटेम्प्ट आपको JEE main होने की पूरी पूरी संभावना है। इसीलिए आपका प्रिपरेशन अब सिर्फ दो के तरह ही करना है, ये नहीं कि चार होने के हम किसी चार में दे देंगे तो हमारा अच्छा रिजल्ट हो जाएगा, नहीं, अब आपको दो ही अटेम्प्ट होगा। ये जो अटेम्प्ट होने के चांसेस है यह है अप्रैल एंड मई में। यस, अप्रैल एंड मई में। अगर बात कर ले यहीं पे एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज का, तो आप ये श्योर अब रह सकते हो कि March, yes, March first week में, मार्च फर्स्ट वीक में आपका पूरा पूरा चांसेस रहेगा एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज होने का। उसके बाद आपको अप्रैल के थर्ड फोर्थ वीक में फर्स्ट अटेम्प्ट होने के पूरे चांसेस हो गए। सिमिलरली मई में सेकेंड चांसेस बन सकते हैं। हाँ, तो आप यही मैं पहले भी कह चुका हूं कि आपका जो प्रिपरेशन होना चाहिए वो फर्स्ट अटेम्प्ट को बेस्ट करना चाहिए। फर्स्ट अटेम्प्ट में ज़्यादा पॉसिबिलिटीज होते हैं कि आपके अच्छे रैंक बन सकते हैं, इसीलिए पूरा कोशिश आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में ही करना है। तो मार्च फर्स्ट वीक में आप पूरा तैयारी करके रखें एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने का। उसके बाद आप इस तरह से प्रिपरेशन करें कि अप्रैल के फर्स्ट वीक सेकेंड वीक तक आपका एग्जाम हो जाए, उस तरह से आपको प्रिपरेशन करके चलना है। अब हम लोग ये देखेंगे कि आपका प्रिपरेशन कैसे करें कि आपका अच्छा स्कोर हो जाए। देखो, आप अपने जो कमजोरियां हैं, जो प्रॉब्लम्स है, उसको आप आइडेंटिफाई करें। वैसे तो आपको पता है कि मेरे कौन से चैप्टर में ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो उसको आइडेंटिफाई करें और उसको रेक्टिफाई करें, उसको ख़त्म करें, पूरा का पूरा ठीक करें और उसी को ज़्यादा अभी ध्यान देना है जिस चैप्टर में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। ये नहीं दूसरे को नहीं देखना है कि कौन क्वेश्चन को वो ज़्यादा अटेम्प्ट कर रहा है, आपको अपना देखना है कि मेरे को कौन सा चैप्टर में प्रॉब्लम है, तो अपने आप को पहले आइडेंटिफाई करके उसको रेक्टिफाई ठीक करना है। ये पहली बात हो गई। सेकेंड बात ये है कि आपको टेस्ट, हाँ मॉक टेस्ट ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। क्या करना है? मॉक टेस्ट। जो मैं हमेशा से कहते आ रहा हूँ कि अब ये जो समय आ गया है बहुत ज़्यादा नया चैप्टर पढ़ने का नहीं आ गया है। जो आपने वन ईयर टू ईयर में जो जितना स्टडी किया है उसके अकॉर्डिंग टेस्ट प्रैक्टिस ज़्यादा करे। कम से कम ये आप ये फाइनल कर दे कि हर रोज़ एक टेस्ट देना ही देना है मेरे को, और उसके बाद उसके सॉल्यूशन को देखना है। टेस्ट देने से आदत बनती है कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं। कुछ क्वेश्चन तो ऐसे भी हो जाएंगे जो आपको आदत पड़ जाएगा, आप बनाते बनाते उसको देखते ही टिक मार सकते हैं आप। तो इसीलिए मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। इसको आपको अच्छे मॉक टेस्ट आप ऑनलाइन बाय कर ले, उसके अकॉर्डिंग आप टेस्ट का प्रैक्टिस करें। अगर देख ले कि अगर आपके पास कुछ समय है तो स्पीड बढ़ाने के लिए, रिवीजन के लिए एक crash course टाइप भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। हाँ, ये ज़रूरी क्यों है? उन स्टूडेंट को ज़्यादा ये ज़रूरी है जो स्लो हो जाते हैं स्टडी में, वो बहुत स्लो करने लगते हैं स्टडी, तो उनके लिए crash course फास्ट करेगा, आपको दौड़ा देगा तेज़ी से। तो ये भी एक थोड़ा सा ज़रूरी उन स्टूडेंट के लिए है जो धीरे धीरे परफॉर्म करते हैं। तो किसी के गाइडेंस में आप काम करोगे तो आपको फास्ट करने का आदत पड़ जाएगा। इसीलिए if possible crash course join कर ले तेजी से क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए, रिवीजन करने के लिए। इससे रिवीजन भी बहुत तेजी से होता है। अब लोगों को क्या लगता है कभी-कभी कि मैंने दो चैप्टर रिवीजन कर लिया हो गया, नहीं, इसीलिए ये crash course होता है, इसमें पूरा रिवीजन कराया जाता है। तो अगर आपको जरूरत पड़े तो crash course भी ज्वाइन करें। ये टोटल बात था जिसके छोटे पॉइंट को ध्यान देंगे तो आपका JEE main में अच्छा परसेंटाइल बन सकता है, स्कोर आ सकता है। देखो परसेंटाइल की बात करें JEE main में तो टारगेट जो आपको करना है वो 99, 98, इससे नीचे का नहीं। इससे नीचे करेंगे तो एनआईटी में एडमिशन एकदम बहुत लोअर कॉलेज खराब में होगा, और 97, 96 इसमें बहुत खराब होगा, 95 से नीचे तो एडमिशन ही नहीं होगा। समझ रहे हो बात को? और एडवांस की तो दूर की बात। इसीलिए कम से कम राउंड वन, फेज वन जो है उसमें आपको 99, 98 परसेंटाइल लेके ही आना है। हाँ, अगर बात कर ले जो 300 का पेपर होता है JEE main में 300 मार्क्स का, तो उसमें आप कम से कम 250, 240 इस तरह का टारगेट रखें स्कोर करने का, तब मजा आएगा आपको अच्छे परसेंटाइल को लेने में। होप्स हो कि वीडियो अच्छे लग रहे हैं। अगर आप कमेंट करके बता सकते हो कि किस टॉपिक, कौन से चैप्टर आपको स्टडी करना है, आप हमें बताओ। अगर उसमें कोई प्रॉब्लम है तो हम लोग हमारे एक्सपर्ट से भी बात कर सकते हो। होप्स हो कि वीडियो अच्छे लगते हैं। Bye, take care, see you again.